सर्दियों के मौसम में गर्मा गर्म palak के परांठे का अलग ही मज़ा होता है। स्वागत है आपका Swadya Rasoi में, जहां हम आज बनाने वाले हैं ये परतदार टेस्टी palak के परांठे। palak के फ़ायदे तो हम सभी जानते हैं, तो बच्चों को palak खिलाने का ये बेस्ट तरीका है। तो चलिए बनाते हैं ये खस्ता और टेस्टी परांठे। palak के पत्तों को मैंने अच्छी तरह से साफ़ कर लिया है और फिर इसे दो तीन पानी से धो लिया है। अच्छी तरह धोने के बाद इसकी जितनी भी मोटी डंडियाँ हों वो अलग कर दें और यहाँ हमें चाहिए केवल पत्ते, तो हम पत्तों को ही बारीक काट के और फिर इससे परांठे बनाएंगे। तो इस तरह से डंडी को हटा दें और palak के पत्तों को एकदम बारीक काट लें। तो यहाँ मैंने इनको एकदम फाइन चॉप कर लिया है, आप देख सकते हैं। palak को फाइन चॉप करने के बाद हम इसे आटे में मलेंगे। तो यहाँ मैं गेहूँ का आटा ले रही हूँ दो कप। इसमें कुछ मसाले मिलाएंगे और palak के पत्तों को हम डायरेक्ट मिलाएंगे बिना उबाले। इसमें हम दो बड़े चम्मच बेसन मिलाएंगे। बेसन से टेस्ट भी बढ़िया होता है पराठों का और आटे की कंसिस्टेंसी भी सही हो जाती है। अब हम इसमें हरी मिर्च डालेंगे बारीक कटी हुई, अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे इसमें एक चम्मच। अब पराठों को चटपटा बनाने के लिए इसमें डालेंगे थोड़े से Chilli Flakes. इसी के साथ हम नमक भी डाल देते हैं, आप स्वाद अनुसार डालें। अजवाइन डालेंगे इसमें आधी चम्मच, इसका बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है इन पराठों में। अब डालेंगे सर्दियों की खास चीज़, वो है सफ़ेद तिल। तिल ज़रूर डालें इसमें फ्रेंड्स, इससे बहुत ही स्पेशल टेस्ट आता है। एक बड़ी चम्मच तेल डालेंगे इसमें, तेल की जगह आप घी भी डाल सकते हैं, इससे पराठे एकदम खस्ता बनेंगे। अब इसमें बारीक कटा हुआ palak डाल देंगे। palak में काफ़ी सारा मॉइस्चर होता है, तो पहले हम इसको आटे में डाल के अच्छी तरह मिलाएंगे। उसके बाद जितनी ज़रूरत लगेगी हम पानी मिलाते जाएंगे और इसका सॉफ्ट आटा गूंद लेंगे। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसी ही क्विक और टेस्टी रेसिपीज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर हिट करें, ताकि जैसे ही हम कोई रेसिपी अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आप कोई भी रेसिपी मिस ना करें। यहाँ पे इस बात का आप बहुत ध्यान रखें कि पानी आप थोड़ा थोड़ा करके डालें, क्योंकि हमने यहाँ मसाले और नमक ऐड कर दिया है, जिसकी वजह से palak अपना पानी रिलीज़ करता जाता है। एकदम परफेक्ट सॉफ्ट आटा लग के तैयार है। इसके ऊपर थोड़ा सा तेल डाल देंगे ताकि ये मॉइस्ट बना रहे और ऊपर से सूखे नहीं। इस आटे को रेस्ट देने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, नहीं तो ये बिल्कुल पतला हो जाएगा पानी रिलीज़ होने से। तो अब लोइयाँ ले लेते हैं और पराठे बेलना स्टार्ट करते हैं। थोड़ा सा सूखा आटा स्प्रिंकल करेंगे और फटाफट से सारे पराठे बेल लेंगे। अगर आप यहाँ पे आटे को रेस्ट दे देते हैं तो फिर palak पानी रिलीज़ कर देता है सभी मसालों और नमक की वजह से, और फिर आटा एकदम पतला हो जाता है और पराठे बेलने में प्रॉब्लम आती है। अब घी या तेल की एक लेयर लगा देंगे यहाँ पे अच्छी तरह से और फिर इस तरह से फोल्ड दे देंगे। मैं बना रही हूँ स्क्वायर शेप के पराठे, आप अपनी पसंद के किसी भी तरह का शेप दे सकते हैं, लेकिन इस तरह से जब हम फोल्ड देते हैं तो लेयर्स बहुत अच्छे से आती हैं। तो मैंने यहाँ चार फोल्ड दे के और इसको एक स्क्वायर लोई बना ली है। ये देखिए कितनी बढ़िया सी इसमें लेयर्स आ रही हैं। तो इसी तरह से अगर आप बनाएंगे तो पराठे में भी बहुत बढ़िया परतें आएंगी और एकदम सॉफ्ट रहेगा। तो ये पराठे बाहर से खस्ता होते हैं और अंदर से एकदम सॉफ्ट रहते हैं।
अब सूखा आटा थोड़ा डाल के और इसको हम बेल लेंगे। इन परांठों को थोड़ा मोटा ही बेलें, तो आप ध्यान रखें कि बहुत ज़्यादा इस पर प्रेशर नहीं लगाएं, हल्के हाथ से बेलें ताकि परतें इसकी जो हैं वो बिगड़े नहीं और इसी तरह से पराठा बिल्कुल हमारा खस्ता बने। तो ये देखिए मैंने इसको थोड़ा फैला लिया है, पराठा हमारा बनके तैयार है। इसी तरह से हम बाकी के पराठे भी फटाफट से बेल लेंगे। palak को हमने यहाँ काट के डाला है, इसलिए इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया लगता है और इसी के साथ इसका जो जितना भी न्यूट्रिशन है, इसमें जो विटामिन्स और मिनरल्स होते हैं वो इसमें बहुत अच्छे से हमें मिलते हैं। अगर हम इसको पहले बॉईल करते हैं तो कुछ हिस्सा उसका लूज़ हो जाता है, तो इसलिए आप इसको हमेशा काट के बनाएं, उससे बहुत टेस्ट भी बढ़िया होता है और इसी के साथ उसका न्यूट्रिशन भी बना रहता है। तो इस पर अब तेल लगाते जाएंगे और तवे को बिल्कुल मीडियम आंच पे रखेंगे। घी या ऑयल आप कुछ भी यूज़ करें, बस ये ध्यान रखें कि मीडियम हाई फ्लेम हो और दोनों तरफ से पलटते हुए स्पैचुला से इस तरह दबाते जाएं ताकि सब तरफ से पराठा बराबर सिके। आटे में हमने सफ़ेद तिल भी मिलाए थे, तो जब हम इसको इस तरह से रोस्ट करते हैं तो तिल भी बहुत बढ़िया रोस्ट हो जाते हैं और उनका जो टेस्ट आता है ना इन पराठों में वो बहुत ही स्पेशल लगता है। और ये एकदम खस्ता palak का पराठा हमारा तैयार हो गया है। आटे को हम ज़्यादा देर नहीं छोड़ सकते हैं क्योंकि वो फिर पतला हो जाएगा, तो इसलिए फटाफट से मैंने और पराठे भी सेक के तैयार कर लिए। तो अंदर से भी मैं आपको दिखा देती हूँ कितनी बढ़िया लेयर्स आई हैं इसमें। ये देखिए इतना बढ़िया से ये सिक गया है, बहुत बढ़िया सी परतें आई हैं और खाने में तो इसका स्वाद बहुत ही कमाल है। ज़रूर ट्राई कर कर देखें फ्रेंड्स। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो इसको लाइक और शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। इन गर्मा गर्म palak के पराठों को मैं सर्व करने वाली हूँ गाजर, मूली, हरी मिर्च के टेस्टी चटपटे अचार और इसी के साथ हरी मिर्च के चटपटे अचार के साथ ऊपर से थोड़ा सा बटर भी डाल दें। इन दोनों अचार की रेसिपी मैंने अपने चैनल पे ऑलरेडी अपलोड करी हुई है, आप उसे भी चेक कर सकते हैं। देखते रहें Swadya Rasoi, जहाँ है स्वाद भी और सेहत भी।